हेलो एवरीवन, बेटा हम पढ़ रहे थे chapter number six, that is molecular basis of inheritance. कल मैंने आपको थोड़ा बेसिक्स बताया था कि डीएनए क्या होता है, आरएनए क्या होता है, डीएनए किससे मिलके बना हुआ है, प्यूरिन, पैरामिडीन्स और नाइट्रोजन बेसिस, डीएनए की जो स्मॉलेस्ट यूनिट है दैट इज़ न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड किस किस से मिलके बनी होती है, ये सारी चीज़ें कल हमने पढ़ी थी। उसी चैप्टर में आगे बढ़ते हुए कल हमने चारगफ का रूल पढ़ा था बच्चों, तो थोड़ा रिकैप्चुलेट करा देती हूँ मैं आपको। इन डबल स्ट्रैंडेड डीएनए, चारगफ ने क्या कहा था बच्चों कि जो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है उसमें प्यूरिन जो है वो पैरामिडीन के इक्वल होगा। ठीक है, प्यूरिन जो है that should be equal to pyrimidine. Purine कौन कौन से थे हमारे? एडेनिन और guanine. Pyrimidines are cytosine and thymine. तो अगर मैं इनकी रेशियो की बात करूं, purine ratio pyrimidine that should be equals to one. वहीं उसने बताया था बच्चों कि जो डीऑक्सीराइबोज शुगर होती है हमारी और फॉस्फेट जो होते हैं वो भी इक्वल होते हैं प्रोपोर्शन में। इन डबल स्ट्रैंडेड डीएनए की बात कर रहे हैं हम। देखिए नीट में एक क्वेश्चन आया हुआ है एक बार कि चारगफ ने जो अपने कंक्लूजन्स दिए थे वो किस तरह के डीएनए में दिए थे। ऑप्शंस में रखा था single stranded DNA, double stranded DNA, single stranded RNA. तो आप याद रखेंगे बच्चों, चारगफ ने जो कंक्लूजन्स दिए थे that was only regarding double stranded DNA. ठीक है, उसके बाद देखिए अगर मैं बेस रेशियो की बात करूं, दैट मीन्स जो एडेनिन है वो थाइमिन के साथ बॉन्ड बनाता है, साइटोसिन ग्वानिन के साथ बनाता है, तो adenine plus thymine by guanine plus cytosine, तो वो हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट। दैट मीन्स हर एक स्पीसीज के लिए वो क्या है, स्पेसिफिक है, फिक्स है। ठीक है, तो यही सारी चीज़ें हमने पढ़ी थी कल कि भाई बेस रेशियो जो होगा हर स्पीसीज का वो क्या होगा, अलग-अलग होगा और फिक्स होगा, जिससे हम, जिससे हमें हेल्प मिलेगी कि एक पर्टिकुलर स्पीसीज को हम किस तरह से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। फिर आगे आता है बच्चों इंपॉर्टेंट कंक्लूजन्स ऑफ फ्रैंकलिन और विल्किंस। देखिए हमने चारगफ रूल पढ़ लिया, आपको याद होगा मैंने बताया था कि फ्रैंकलिन और विल्किंस ने एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी की हेल्प से डीएनए से रिलेटेड कुछ डेटास दिए थे। क्या थे बच्चों वो, कि जो डीएनए होता है वो कैसा होता है, हेलिकली कॉइल्ड मॉलिक्यूल्स हो, मॉलिक्यूल होता है। ठीक है, तो वो किस फॉर्म में रहता है, हेलिक्स की फॉर्म में। और जो उसकी कंप्लीट एक लेंथ, कंप्लीट टर्न होती है वो कितनी होती है, थर्टी फोर एंगस्ट्रॉम। ये किसने बताया था, विल्किंस और फ्रैंकलिन ने। ठीक है, और एक कंप्लीट टर्न जो होती है डीएनए की उसमें कितने बेस पेयर्स होते हैं, टेन। ठीक है, और डिस्टेंस जो होगा दो बेस पेयर्स के बीच में वो कितना होगा, थ्री पॉइंट फोर एंगस्ट्रॉम। और डायमीटर जो होता है डीएनए का मॉलिक्यूल का, दो स्ट्रैंड्स के बीच का जो गैप होता है दैट इज ट्वेंटी एंगस्ट्रॉम। ठीक है, तो ये सारी चीजें कुछ फ्रैंकलिन ने बताई। इन डेटाज के बेस्ड पे इन डेटास को यूज करते हुए Watson और क्रिक ने in 1953 they propose double helical model of DNA जो हम आज पढ़ते हैं। और in 1962 they were awarded with Nobel Prize for that structure of DNA in 1962 ठीक है? तो देखिए डीएनए के पर्टिकुलर क्या फीचर्स होते हैं, ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, हमने बायोमोलिक्यूल में पढ़ा है। चलिए एक बार फिर से डिस्क्राइब कर लेते हैं। अगर मैं एक डबल हेलिकल मॉडल उसकी डीएनए की बात करती हूँ बच्चों, तो उसमें दो एंड्स होते हैं, five dash to three dash. That means both the strands are anti parallel to each other, opposite होंगी दोनों। आपको अच्छी तरह पता है बच्चों इनका फाइव डैश और थ्री डैश का क्या मतलब है यहाँ पर, ठीक है। That means at the five dash end this sugar has free phosphate ion and at three dash end this sugar has free phosphate ion, ठीक है। मतलब फर्दर कोई बॉन्ड नहीं बन रहा है, ठीक है। तो हमने देखा था कि डीएनए की अगर हम हेलिकल स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो उसमें क्या होता है कि डीएनए हेलिक्स जो है उसकी जो बैकबोन है वो अल्टरनेट शुगर और फॉस्फेट की बनी होगी। That means phosphate then sugar then phosphate then sugar then phosphate then sugar, ठीक है। और जो नाइट्रोजनस बेस है बच्चों वो अटैच होंगे जो कि इन दोनों स्ट्रैंड्स को आपस में जोड़ के रखते हैं, और किसके थ्रू? बाय हाइड्रोजन बॉन्ड। तो हमें पता है एडेनिन और थाइमिन के बीच में डबल हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, साइटोसिन और ग्वानिन के बीच में ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, ठीक है। और अभी मैंने अभी बताया आपको कि जो दो स्ट्रैंड्स होंगी उनके बीच का जो गैप होगा that is two nanometre और we can say twenty angstrom. It can be twenty angstrom, twenty angstrom भी हो सकता है और टू नैनोमीटर भी हो सकता है, ठीक है। और दो नाइट्रोजन बेसिस के बीच का गैप, जो दो न्यूक्लियोटाइड है हमारे, उनके बीच का गैप कितना होगा? पॉइंट थ्री फोर नैनोमीटर और it can be three point four angstrom, ठीक है। तो अगर हम एंगस्ट्रोम में मेजर करते हैं तो ये थ्री पॉइंट फोर हो जाता है। अगर मैं नैनोमीटर की बात कर रही हूँ then it is point three four nanometre, ठीक है। उसके बाद और क्या आता है डीएनए में कि जो ये आपको स्मॉल गैप दिखाई दे रहा है ये क्या कहलाता है? माइनर ग्रूव। और जो लार्ज वाला गैप है बच्चों वो क्या कहलाएगा हमारा? मेजर ग्रूव, ठीक है। Both the strands are anti parallel to each other, that is five एक three dash to five dash है तो दूसरा क्या है? Five dash to three dash. और जो एक कंप्लीट टर्न होती है, यहाँ से अगर हम स्टार्ट कर रहे हैं यहीं आके वापस खत्म हो रहा है, तो ये कंप्लीट टर्न जो है इसमें लगभग टेन बेस पेयर्स होते हैं और उस पूरे में कितना गैप हो जाएगा? Three point nine, three point four nanometre. या मेजर भी कर सकते हैं। सपोज कीजिए कि दो नाइट्रोजन बेस के बीच में गैप कितना है? पॉइंट थ्री फोर, और टोटल कितनी है? टेन, तो टेन से मल्टीप्लाई कर दूंगी मैं इसको, ये कितना आ जाएगा बच्चों? थ्री पॉइंट फोर नैनोमीटर। कितना आ जाएगा ये? थ्री पॉइंट फोर नैनोमीटर, ठीक है। तो ये डीएनए का स्ट्रक्चर हो गया।
इसके अलावा और क्या और क्या बताया था उसने, देखिए इधर ये सारी चीज़ें मैं आपको बता चुकी हूँ कि कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग होती है दैट मीन्स प्यूरिन होगा एक तो दूसरा पायरामिडीन होगा। दैट मीन्स एक तरफ एडेनिन है और दूसरा क्या है हमारा? थाइमीन। एक तरफ साइटोसिन है, दूसरी तरफ क्या है? ग्वानिन। ठीक है, बैकबोन जो है वो शुगर फॉस्फेट की बनी हुई है। दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन होती है, दैट मीन्स दो स्ट्रैंड्स प्रेजेंट होते हैं जो कि आपस में क्या होते हैं? एंटी पैरेलल। एक स्ट्रैंड होगा five dash to three dash, तो दूसरा क्या होगा? Three dash to five dash. Adenine will base pair with thymine और साइटोसिन ग्वानिन के साथ, और इनके बीच का जो बॉन्ड होता है बच्चों क्या होता है? हाइड्रोजन बॉन्ड। तो ये हम डीएनए के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ चुके हैं। अब टाइप्स ऑफ डीएनए देखिए बच्चों कि जो उसकी कॉइलिंग है, जो वो ट्विस्ट कर रहा है, वो किस डायरेक्शन में कर रहा है, उसके बेसिस पे हम डीएनए को डिवाइड कर देते हैं। सपोज कीजिए if it is right handed, right handed मतलब क्लॉकवाइज ट्विस्टिंग हो रही है इस तरह से, ठीक है। सपोज कीजिए कि इसकी क्या है, जो इस तरह से है, ये ये कॉइलिंग हो रही है इसकी, ठीक है। तो ये क्या हो गया उसका, राइट हैंडेड हो गया। तो ये क्या कहलाती है? राइट हैंडेड डीएनए। इसके एग्जाम्पल क्या हो जाएँगे बच्चों? A B C D. And if you talk about left handed, अगर मैं लेफ्ट लेफ्ट साइड की कॉइलिंग की बात कर रही हूँ, लेफ्ट हैंडेड कॉइलिंग की बात कर रही हूँ, तो ये क्या कहलाता है? जेड डीएनए। तो ये तो क्या हो गए बच्चों, राइट हैंडेड डीएनए के टाइप्स हो गए ए बी सी डी, और एक जो हमारा हो गया वो क्या जेड क्या कहलाता है? लेफ्ट हैंडेड डीएनए, ठीक है। राइट हैंडेड डीएनए में देखिए इसमें डिफरेंस कहाँ आ रहा है। अगर मैं हेलिकल लेंथ की बात करूं तो जो ए डीएनए होता है उसकी 28 एंगस्ट्रोम होती है, बेस पेयर कितने हैं उसके? 11, ठीक है। और दो बेस पेयर्स के बीच का डिस्टेंस कितना हो गया? 2.56 एंगस्ट्रोम। तो बच्चों अगर हम देखें इनको ए बी सी डी, तो आपको पता चल जाएगा कि जो Watson और क्रिक ने जो मॉडल दिया था, Watson और क्रिक ने जो डीएनए बताया था वो बी डीएनए था, क्योंकि हमने अभी पढ़ा भी कि पूरी हेलिकल लेंथ की कितना था? 34 एंगस्ट्रोम। अगर मैं टर्न की बात करूँ उसमें डिस्टेंस कितना था? 34। दो बेस पेयर के बीच का डिस्टेंस था 3.4, और टोटल एक टर्न में कितने बेस पेयर होते हैं? 10, और डायमीटर कितना था? 20 एंगस्ट्रोम। तो ये कुछ डेटाज हैं जो डिफरेंस क्रिएट करते हैं A B C D Z D N A में, ठीक है। बस इनमें सभी के सभी कैसे हैं? राइट हैंडेड, सिर्फ एक ही आता है जो कि जेड डीएनए, जो कैसा होता है? लेफ्ट हैंडेड, ठीक है। आफ्टर दिस, अब इसके बाद हम पढ़ेंगे कुछ स्पेसिफिक फीचर्स हैं डीएनए के बच्चों। पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस या पैलिंड्रोमिक डीएनए किसे कहा जाता है? देखिए ऐसी सीक्वेंस न्यूक्लियोटाइड की जो अगर हम फॉरवर्ड पढ़ रहे हैं या बैकवर्ड पढ़ रहे हैं, दोनों तरफ से एक ही हो। अगर मैं उसके five dash to three dash strand जा रही हूँ तो भी इसकी सीक्वेंस सेम है, अगर मैं दूसरे वाले स्ट्रैंड को भी अगर five dash to three dash पढ़ती हूँ तो भी सेम है। जैसे कि होता है बच्चों मलयालम, For example it is Malayalam, ठीक है। मलयालम को अगर आप इधर से पढ़ते हैं तो भी वो मलयालम ही कहलाता है, मलयालम को अगर आप इस साइड से पढ़ रहे हैं तो भी मलयालम कहला रहा है, ठीक है। तो इस तरह के जो वर्ड्स होते हैं वो क्या कहलाते हैं बच्चों? Palindromic. That means they have same sequence of nucleotide from forward and backward both. समझ में आया? ठीक है। उसके बाद आता है बच्चों टेम्परेचर ऑफ मेल्टिंग। अगर मैं टेम्परेचर की बात करूं कि भाई डीएनए जो है वो कितने पे, कौन से टेम्परेचर पर मेल्ट करता है, तो उसका मेल्टिंग पॉइंट हो जाएगा। और वो डिपेंड किस पे करता है बच्चों कि एक डीएनए स्ट्रैंड में कितने जीसी कंटेंट है, that means guanine और साइटोसिन कितना प्रेजेंट है। अगर ग्वानिन और साइटोसिन ज़्यादा है किसी डीएनए में तो जाहिर सी बात है बच्चों उसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा, ज़्यादा होगा। ये तो बट ऑब्वियस है। देखिए बच्चों ग्वानिन और साइटोसिन के बीच में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड है, जबकि एडेनिन और थाइमीन में दो होते हैं। तो इन तीन हाइड्रोजन बॉन्ड को ब्रेक करने में ज़्यादा टाइम लगेगा, ज़्यादा टेम्परेचर, ज़्यादा हीट देनी पड़ेगी। तो याद रखिएगा कि जिसमें जीसी कंटेंट ज़्यादा होगा तो उसमें ही उसी डीएनए का मेल्टिंग पॉइंट भी क्या होगा, ज़्यादा होगा, ठीक है। तो नॉर्मली क्या होता है बच्चों, जो प्रोकैरियोटिक डीएनए होते हैं उनमें जो ग्वानिन और साइटोसिन होती है उसकी अमाउंट ज़्यादा होती है। तो प्रोकैरियोटिक डीएनए को ब्रेक करने में ज़्यादा टाइम लगता है as compare to eukaryotic DNA. तो फर्स्ट पॉइंट इसका यही हो गया कि भाई फीचर्स क्या हैं, टेम्परेचर किस पे डिपेंड कर रहा है, जीसी कंटेंट पे। जिस डीएनए में जीसी कंटेंट ज़्यादा होगा उसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होगा। नेक्स्ट, डीएनए जो है बच्चों वो किस रेंज की यूवी रेज को एब्जॉर्ब करता है, जिसकी वेवलेंथ कितनी होगी, 26,000 एंगस्ट्रॉम। जिस यूवी रेज की वेवलेंथ 26,000 एंगस्ट्रॉम होगी उतनी वेवलेंथ को क्या करता है, डीएनए एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। अब हमें पता है कि डीएनए कैसा है, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है, यही पढ़ रहे हैं हम, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। तो उसकी जो एक स्ट्रैंड है वो five dash to three dash हो गई, दूसरी क्या है, three dash to five dash. तो हमें पता है बच्चों कि जो डीएनए है वो आगे जाके क्या बनाता है, एमआरएनए। एमआरएनए से क्या बनता है, प्रोटीन, यही बन रहा है, ठीक है। तो डीएनए से जो एमआरएनए बन रहा है तो डीएनए में क्या है बच्चों, दो स्ट्रैंड्स हैं। अब इन दोनों स्ट्रैंड में से सिर्फ एक स्ट्रैंड जो पार्टिसिपेट करती है वही एक स्ट्रैंड एमआरएनए बनाती है। तो जो स्ट्रैंड एमआरएनए बनाएगी उसकी क्या डायरेक्शन होती है बच्चों, three dash to five dash, ठीक है। तो याद रखिएगा ये जो three dash to five dash strand होती है डीएनए में, ये क्या करती है, ट्रांसक्रिप्शन करती है। ट्रांसक्रिप्शन मतलब formation of D mRNA from DNA. तो जो स्ट्रैंड पार्टिसिपेट कर रही है डीएनए बनाने में, सॉरी एमआरएनए बनाने में, वो कहलाती है एंटीसेंस।
ठीक है? दूसरा नाम क्या है इसका? That antisense can be known as template. Template होता है बेस जिस पे एमआरएनए बनेगा। तो टेम्पलेट कह दो या एंटीसेंस कह दो या नॉन कोडिंग, समझ में आ गई बात? ठीक है, हम क्या बात कर रहे हैं, हम फीचर्स पढ़ रहे हैं बच्चों डीएनए के। तो डीएनए जो होता है वो डबल स्ट्रैंडेड होता है, एक strand five dash to three dash, three dash to five dash. तो इसमें से भी जो स्ट्रैंड एमआरएनए फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट करेगी, जो एमआरएनए बनाएगी, वो स्ट्रैंड कहलाती है इसकी टेम्पलेट स्ट्रैंड या एंटीसेंस, या उसको हम क्या कह देते हैं, नॉन कोडिंग स्ट्रैंड। ठीक है, देखिए याद रखेंगे आप, नाम तो है इसका नॉन कोडिंग, पर यही एमआरएनए बनाती है। ठीक है, जो नहीं कर रही पार्टिसिपेट, जो कुछ भी नहीं बना रही, वो क्या कहलाती है हमारी सेंस स्ट्रैंड, और it is known as coding strand. ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट इसकी क्या प्रॉपर्टी है डीएनए की। जब डीएनए डीनेचर होता है, that means denaturation का क्या मतलब है, जब डीएनए को हाई टेम्परेचर पे हीट किया जाता है, that is around 80 to 90 degree Celsius, इसके जो बॉन्ड है ना बीच के हाइड्रोजन बॉन्ड, वो क्या हो जाते हैं, ब्रेक हो जाते हैं। जब ये बॉन्ड्स ब्रेक हो जाएँगे तो ये अलग-अलग स्ट्रैंड में टूट जाएगा, तो ये कहलाता है इसका डीनेचुरेशन। इसको हम क्या कहते हैं, डीनेचुरेशन। That means जो इसकी नेचुरल नेचर था इसका, वो क्या हो गया, टूट गया, अलग-अलग हो गए हैं वो। ठीक है, अब जब ये अलग हो जाएगा, अगर हम इसको वापस से नॉर्मल टेम्परेचर पे ले आते हैं, फिर से इसकी कूलिंग कर देते हैं, तो ये बॉन्ड्स जो हैं फिर से जुड़ जाएँगे आपस में और ये डबल स्ट्रैंडेड डीएनए बन जाएगा। ये प्रॉपर्टी कहलाती है रीनेचुरेशन। I think आपको क्लियर हो गया होगा डीनेचुरेशन क्या होता है, रीनेचुरेशन क्या होता है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखिए हाइपरक्रोमेसिटी। हाइपर होता है ज़्यादा, जब वो ज़्यादा यू जो रेडिएशंस हैं, लाइट हैं, उनको ज़्यादा अमाउंट में एब्जॉर्ब कर रहा है तो वो कहलाता है हाइपरक्रोमेसिटी। तो हाइपरक्रोमेसिटी कब शो करता है डीएनए, जब वो बच्चों सिंगल स्ट्रैंडेड फॉर्म में होगा। तो हम देख भी पा रहे हैं, देखिए कितना आसान है, जब ये सिंगल स्ट्रैंड में है तो यहाँ से भी लाइट एब्जॉर्ब कर सकता है, यहाँ से भी कर रहा है। ठीक है, ये सिंगल स्ट्रैंड है, यहाँ से भी कर रहा है, यहाँ से भी कर रहा है, तो एक डबल स्ट्रैंडेड डीएनए ज़्यादा अमाउंट ऑफ लाइट एब्जॉर्ब कर सकता है जब वो अलग-अलग होगा। ठीक है, जब डीनेचर्ड फॉर्म में होगा तो ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा, लेकिन वहीं जब वो किसमें है, रीनेचर्ड फॉर्म में, डबल स्ट्रैंडेड फॉर्म में है, तो लाइट एब्जॉर्प्शन सिर्फ यहाँ से होगी या यहाँ से होगी। ठीक है, तो प्लेस ऑफ लाइट एब्जॉर्प्शन कम हो गया तो लाइट क्या है वो कम एब्जॉर्ब करेगा। ठीक है, समझ में आ गया यहाँ तक? चलिए आगे देखिए, ये तो कुछ प्रॉपर्टी थी बच्चों डीएनए की। अब हम पढ़ेंगे पैकेजिंग ऑफ़ डीएनए। क्या तुमने कभी सोचा है कि डीएनए इतना बड़ा होता है, वो इतने छोटे से क्रोमोसोम में कैसे आ जाता है? ठीक है, बहुत सिंपल सी बात है, बहुत इजी सा हम इसको समझेंगे। सपोज कीजिए कि एक दीवार में एक छोटा सा होल है, ठीक है, उस होल का डायमीटर बहुत कम है, लेकिन हमारे पास एक बहुत बड़ी वायर है। उस वायर को मुझे उस होल में किसी तरह पैक करना है, ठीक है। वो होल इस तरह का है बच्चों कि दीवार के एक ही तरफ से दिख रहा है वो होल, दूसरी तरफ कैसे बंद है पीछे से, ठीक है। तो अब मुझे क्या करना है, उस होल में उस वायर को मुझे पैक करना है, ठीक है। मैं किस तरह पैक करूंगी उस होल में, उस वायर को मैं किस तरह पैक करूंगी? उसको कॉइल्ड करके, कॉइल कर सकती हूँ ना मैं उसको, उसको कॉइल्ड करके मैं पैक कर सकती हूँ, ठीक है। तो जो पैकेजिंग है वो डीएनए की, वो बच्चों हम नेक्स्ट वीडियो में करते हैं। यहाँ तक मैंने कुछ स्पेसिफिक फीचर्स, कुछ प्रॉपर्टीज बता दिया आपको डीएनए की। Packaging of DNA will study in next lecture.